नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से KV GuruJi पर। मैं हूं केवी और आज के इस वीडियो में हम मुगल सम्राट शाहजहां के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग शाहजहां से संबंधित जितने भी तथ्य परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हैं उन सारे तथ्यों के बारे में बात करेंगे और वीडियो के लास्ट में इस टॉपिक से विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए 20 से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी डिस्कस करेंगे। देखिए, प्रश्नों को आप जरूर देखा करिए क्योंकि उसके बाद में ही आपको एक आइडिया लगता है कि किसी टॉपिक से आपको कौन-कौन सी चीज़ें पढ़नी है और कौन-कौन सी चीज़ें स्किप करनी होती हैं। अगर आप किसी किताब को खोलेंगे तो वहाँ पर शाहजहाँ के बारे में आपको बहुत सारी चीज़ें दी गई होंगी, तो हमको वह सारी चीज़ें नहीं पढ़नी होती हैं, उनमें से बहुत सारी चीज़ें हमें स्किप करनी होती हैं और कौन सी चीज़ें स्किप करनी है उसके बारे में आप तभी समझ पाएंगे जब आप उस टॉपिक से पहले के परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को ध्यान देंगे। इसी उद्देश्य से मैंने हर वीडियो के लास्ट में उस टॉपिक से जुड़े हुए प्रश्नों को ऐड करता हूं कि जिससे आपके अंदर यह समझने की शक्ति आ जाए या यह समझने का गुण आ जाए कि किस प्रकार से प्रश्नों को आपको हल करना है या उस टॉपिक से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करिए। इस वीडियो में आपको थ्योरी भी मिलेगी, क्वेश्चंस मिलेंगे और पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम लोग शाहजहां के बारे में बात करें उससे पहले हम लोग चलते हैं जहांगीर के शासनकाल में। मैंने आपको बताया था कि जहांगीर महोदय ने शादियां बहुत सारी की थी, काफ़ी ज़्यादा प्रेम वाले व्यक्ति थे, तो प्रेम कुछ ज़्यादा ही था इनके पास, तो बहुत सारी शादियां इन्होंने कर ली थी। तो पहली शादी जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, इनकी पत्नी का नाम था मानबाई और मानबाई के भाई का नाम था मान सिंह और मानबाई को उपाधि दी थी इन्होंने किसकी, शाह बेगम की। यहाँ पर मानबाई के बारे में मैं क्यों बता रहा हूँ यह आपको भी आगे पता चलेगा। मानबाई का एक पुत्र था जिसका नाम था खुसरो। ध्यान रखिएगा, मानबाई का एक पुत्र था जिसका नाम था खुसरो और खुसरो का एक बेटा था जिसका नाम था the power बख्श। खुसरो के बेटे का क्या नाम था, the power बख्श, यानी कि जहांगीर का यह पोता था। जहांगीर की जो अगली मैडम थी उनका नाम था जगत गोसाई या जोधाबाई। जोधाबाई के पुत्र का क्या नाम था, खुर्रम, यानी कि शाहजहां, जो सुल्तान बनेगा। अब जहांगीर की तीसरी पत्नी की भी बात कर लेते हैं जिनका नाम था नूरजहां। नूरजहां का एक भाई था जिसका नाम था आसफ खां और इसी आसफ खां की बेटी थी जिसका नाम था अर्जुमंद बानो बेगम और इसकी शादी इसने कर दी थी किससे, जगत गोसाई के बेटे खुर्रम से, यानी कि शाहजहां से शादी हो गई थी अर्जुमंद बानो बेगम का। और यही अर्जुमंद बानो बेगम थी कौन, मुमताज महल। अर्जुमंद बानो बेगम का क्या नाम था, मुमताज महल। अब ये तो हमने तीन इनकी पत्नियों के बारे में बात कर ली। अब इनकी एक प्रेमिका थी उसके बारे में जाने उससे पहले नूरजहां की भी एक बेटी थी जिसका नाम था लाडली बेगम, जिसका नाम था लाडली बेगम। जहांगीर की प्रेमिका जिसके बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियो में जिक्र किया था, जिनका नाम था अनारकली। अनारकली के बारे में आप लोगों ने काफ़ी सारी कहानियां भी सुनी होंगी और ऐसा माना जाता था कि अनारकली और जहांगीर के प्रेम से अकबर क्रुद्ध होकर अनारकली को दीवारों में चुनवा दिया था। हालांकि इसके पीछे कितनी सच्चाई है उसके बारे में मैं यहाँ पर कुछ स्पष्ट रूप से नहीं कह सकता हूँ। तो जहांगीर की प्रेमिका थी अनारकली और इसका एक पुत्र था जिसका नाम था सहरयार, जिसका नाम था सहरयार। तो नूरजहां ने क्या किया कि अपनी बेटी लाडली बेगम की शादी कर दी इन्होंने किससे? सहरयार से। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा। आसफ खां जिसने शाहजहां को सुल्तान बनाया, इसमें सबसे बड़ा हाथ इसी का था। सुल्तान के लिए कौन-कौन से लोग लगे हुए थे? पहली बात तो खुसरो का बेटा the power बख्श था। खुसरो की तो हत्या करवा दी थी जहांगीर ने, तो the power बख्श था। The power बख्श के बाद में यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर खुर्रम है शाहजहां और उसके अलावा जो नूरजहां का दामाद है जिसका नाम है शहरयार। तो तीन लोग ये हैं। इसके अलावा कुछ अन्य कंपटीटर भी थे कुर्सी के। तो उस समय क्या हुआ कि ये जो आसफ खां है इसने शहरयार को भी मरवा दिया और the power बख्श को भी मरवा दिया। कुछ किताबों में आपको मिलेगा कि शाहजहां ने इन सभी लोगों को मरवाया था, लेकिन ऐसा माना जाता है कि आसफ खां के द्वारा मुगल साम्राज्य के जितने भी अन्य लोग हो सकते थे कुर्सी के अधिकारी, उन सारे लोगों को इसने मरवा दिया। क्यों मरवा दिया था? जिससे शाहजहां सुल्तान बन पाए। तो आसफ खां ने अपने दामाद को सुल्तान बनाने के लिए अपनी बहन के दामाद यानी कि नूरजहां का दामाद कौन था? शहरयार, इसकी हत्या करवा दी थी। तो I think अब आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा कि आसफ खां के द्वारा सारे लोगों की हत्या करके अपने दामाद को सुल्तान बना दिया गया। तो इस तरह से यहाँ पर शाहजहां खान, शाहजहां जहांगीर की मृत्यु के बाद में दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बनता है। अब हम लोग आगे चलते हैं और शाहजहां के बारे में अब हम लोग कुछ चीज़ें डिस्कस करते हैं। शाहजहां जिसकी माता का नाम था जोधाबाई और उसके पिता का क्या नाम था? जहांगीर। शाहजहां की माता का नाम था जोधाबाई या जगत गोसाई, जो कि उदय सिंह जिन्हें हम लोग मोटा राणा कहते हैं, उनकी बेटी थी जोधाबाई। तो शाहजहां का जन्म हुआ था कब? 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी को लाहौर में, और यह दिल्ली के सिंहासन पर बैठा था 1628 में। कब बैठा था यह? 1628 में। फरवरी उस समय महीना चल रहा था फरवरी का, और 1628 में जब सारे कॉम्पिटिटर की मृत्यु हो गई तो उसके बाद में यह सिंहासन पर बैठा था। शाहजहां की पत्नी का नाम था मुमताज महल। शाहजहां की पत्नी का नाम था मुमताज महल, और इसी के याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया था। इसी की याद में इसने ताजमहल का निर्माण करवाया था।
मुमताज महल के कुल मिलाकर के चौदह संतानें हुई थी। मुमताज महल की कुल मिलाकर के चौदह संतानें हुई थी। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि शाहजहां ने एक ही शादी की थी तो काफ़ी ज़्यादा प्यार करता था यह मुमताज महल को, जिससे इसके यहाँ पर चौदह संतानें हुई। हालाँकि इन चौदह चौदहों संतानों में से केवल सात ही ज़िंदा रही थी। सात की मृत्यु हो गई थी। अब जिस प्रकार से शाहजहां प्रेम करता था मुमताज महल को, उसी प्रकार से हमारे गाँव में भी एक लोग हैं, जिन थे, हालाँकि उनकी भी मृत्यु हो गई है अब, वह भी अपनी पत्नी को बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे। नाम है उनका जमील अहमद और उनके यहाँ भी चौदह संतानें हैं। हालाँकि इनकी सारी संतानें इस समय जीवित हैं। तो ये भी शाहजहां, हो सकता है शाहजहां से इन्होंने कुछ टिप्स लिया हो या इंस्पायर्ड रहे हो काफ़ी ज़्यादा शाहजहां से। तो छोड़िए वो बात की बात है। तो शाहजहां की पत्नी थी मुमताज महल, जिसको चौदह संतानें हुई थी और इन चौदह संतानों में से सात संतानें ज़िंदा रही थी, जिनमें से चार पुत्र थे और उसके अलावा तीन पुत्रियाँ थीं, जिनमें से चार पुत्र थे और इनमें से तीन पुत्रियाँ थीं। चार पुत्रों के नाम क्या क्या है, आइए देख लेते हैं। इनमें से था मुराद बख्श, दूसरा था औरंगज़ेब और तीसरा था शाह शुजा। और इनका जो चौथा बेटा था उसका नाम था दारा शिकोह। अब दारा शिकोह को यहाँ मैंने अलग से इसलिए लिखा है क्योंकि हमें दारा शिकोह के बारे में कुछ चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करनी है। इसके अलावा मुमताज महल की तीन बेटियाँ भी थीं, मैं यहाँ पर नाम नहीं लिखा हूँ, आपको बता देता हूँ ऐसे। एक तो थी जहाँ आरा, दूसरी हमारी थी रोशन आरा और तीसरी हमारी थी गौहन आरा, तीसरी हमारी थी गौहन आरा। तो इनके बारे में हम लोग थोड़ा सा जानेंगे जब उत्तराधिकार का युद्ध होता है। दारा शिकोह बहुत ही ज़्यादा उदार और दयालु प्रवृत्ति का व्यक्ति था, इसीलिए शाहजहां के द्वारा इसको शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी गई थी। शाहजहां के द्वारा दारा शिकोह को शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी गई थी। दारा शिकोह के बारे में हम कुछ अन्य परीक्षा से, परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण तथ्यों को जान लेते हैं, जैसे कि इसने हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया था। किसका अध्ययन किया था इसने? हिंदू धर्म ग्रंथों का इसने अध्ययन किया था। इसके अलावा अगर हम बात करें भगवत गीता का, तो भगवत गीता का भी इसने फारसी में अनुवाद किया था। जाहिर सी बात है कि अगर भगवत गीता को इसने फारसी में अनुवाद किया था तो सबसे पहले इसने भगवत गीता को पढ़ा होगा। तो वही बात कही जा रही है कि इसने हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया था। उसके बाद में बावन उपनिषदों का भी इसने फारसी में अनुवाद किया था। बावन उपनिषदों का इसने फारसी में अनुवाद किया था और उस अनुवाद का जो संग्रह था उसको नाम दिया था सिर्र ए अकबर। सिर्र ए अकबर या द ग्रेट सीक्रेट के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो काफी ज्यादा दयालु और उदार स्वभाव का व्यक्ति था। इसकी एक मूल रचना थी जिसका नाम था मजम उल बहरीन। मजम उल बहरीन का मतलब होता है दो समुद्रों का संगम।
दो समुद्रों का संगम। और इसने ही बताया था कि चाहे हम बात करें हिंदू धर्म की और चाहे हम बात करें इस्लाम धर्म की, दोनों से एक ही ईश्वर की प्राप्ति होती है, बस उस ईश्वर को प्राप्त करने के तरीके अलग-अलग हैं। तो आप कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा पढ़ा लिखा ज्ञानवान व्यक्ति था दारा शिकोह। अब हम लोग आगे बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में, जैसे कि जब हमारा शाहजहां राजा बना था तो उस समय ईरान के शाह और मुगलों के बीच में युद्ध हो रहा था। कहाँ पर? जैसे कि ये हमारा पश्चिम का जो भारत था, यहाँ पर कांधार स्थित था अफगानिस्तान में, तो इसको लेकर के मुगलों और ईरान के शाह के बीच में युद्ध हो रहा था कि इस पर कब्जा कर लिया जाए। फाइनली सोलह सौ उनचास में इस कांधार पर शाह ने कब्जा कर लिया और यह सामरिक दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण था, क्योंकि अगर यहाँ पर उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत को मजबूत नहीं रखा जाएगा तो जो हमारे उस समय के आक्रमणकारी थे वह यहाँ से भारत में आ सकते थे। तो इस तरह से कांधार, जिसको अकबर ने जीत करके मुगल साम्राज्य में शामिल किया था, उसको शाहजहां ने गंवा दिया और बाद में यह कांधार कभी मुगलों का, कांधार पर कभी भी मुगलों का आधिपत्य नहीं हुआ। सोलह सौ उनचास फिर उसके बाद में जो शाहजहां था उसका जो पहला सैन्य अभियान था वह 1633 में हुआ था। कहाँ पर? अहमदनगर पर। कहाँ पर हुआ था? अहमदनगर पर। और यहाँ का जो सुल्तान था जिसका नाम था हुसैन शाह, इसको हरा करके इसने अहमदनगर को पहली बार मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। हालाँकि प्रयास इसके लिए अकबर ने भी किया था, जहांगीर ने भी किया था, लेकिन ये लोग इसको मिला नहीं पाए थे। तो फाइनली अहमदनगर को शाहजहां ने मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। उसके बाद में मीर मोहम्मद मीर जुमला, जिसका नाम मोहम्मद सैयद भी था, तो यह एक फारस का व्यापारी था। कहाँ का था? फारस का व्यापारी, लेकिन गोलकुंडा में यह वजीर के रूप में कार्य कर रहा था। गोलकुंडा में उस समय एक बहुत ही कम उम्र का शासक था जिसका नाम था कुतुब शाह, जिसका नाम था कुतुब शाह। और जब अहमदनगर को शाहजहां ने हराया तो उसके बाद में इसने सरेंडर कर दिया था। और इसी का जो वजीर था मोहम्मद सैयद, इसी ने शाहजहां को कोहिनूर, कोहिनूर का विश्व प्रसिद्ध हीरा दिया था। उसी को मोहम्मद सैयद यानी कि मीर जुमला ने शाहजहां को कोहिनूर का हीरा दिया था। सिखों के बीच में अगर हम बात करें अकबर के शासनकाल में या जहांगीर के शासनकाल में, तो सिखों से काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिश्ते तो नहीं थे, लेकिन फिलहाल ठीक ठाक रिश्ते थे। लेकिन 1628 में शाहजहां और सिखों के बीच रिश्ते में कड़वाहट आने लगी। उसके पीछे का कारण क्या था, आइए जानते हैं। तो इसके पीछे मुख्य रूप से दो कारण थे। पहला कारण क्या था कि एक बार की बात है कि जो हमारे शाहजहां थे उनका एक बाज उड़ करके सिखों के गुरु हरगोविंद के खेमे में चला गया। तो जब शाहजहां ने अपने सैनिकों को भेजा इस बाज को लेने के लिए, तो इन्होंने इसे देने से इनकार कर दिया था। दूसरा जो झगड़ा हुआ था उसके पीछे कारण क्या था कि श्री गोविंदपुर नामक एक नगर बसाया जाना था और इसको लेकर के भी दोनों के बीच में विवाद हो गया था। तो यहाँ पर हम लोगों ने कुछ बेसिक चीजें डिस्कस की। हालाँकि अगर हम बात करें शाहजहां की, तो शाहजहां की मृत्यु हुई थी सोलह में, लेकिन सोलह सौ अट्ठावन में ही यह कुर्सी से हट गया था। इसके बारे में हम लोग अगले वीडियो में यानी कि औरंगजेब वाले अध्याय में जानेंगे कि किस प्रकार से इसके पुत्रों के बीच में सत्ता को लेकर के एक खूनी खेल खेला जाता है और फाइनली औरंगजेब के द्वारा अपने सभी भाइयों की हत्या करने के बाद में वह जा कर के कुर्सी पर बैठता है और साथ ही साथ अपने पिता शाहजहां को भी उसने बंदी बनवा दिया था, यानी कि आठ साल उनको जेल में बंद रखा था। तो ये सारी चीज़ें हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल शाहजहां के द्वारा कुछ महत्वपूर्ण स्थलाकृतियों का निर्माण करवाया गया था, जिनमें से पहला कौन सा था? पहला था ताजमहल। पहला कौन था? पहला था ताजमहल। उसके बाद में दूसरा जो मुख्य रचना थी वह थी हमारी जामा मस्जिद, जिसका निर्माण दिल्ली में करवाया गया था और दिल्ली में ही दिल्ली के लाल किले का भी निर्माण करवाया गया था। किसके द्वारा? शाहजहां के द्वारा। तो आप देख रहे होंगे कि कुछ महत्वपूर्ण स्थलाकृतियों का निर्माण करवाया गया था, कुछ महत्वपूर्ण स्मारकों का निर्माण करवाया गया था। किसके द्वारा? शाहजहां के द्वारा। तो ये ध्यान रखिएगा कि ताजमहल, जामा मस्जिद, दिल्ली का लाल किला, इन सभी का निर्माण करवाया था शाहजहां में। वैसे मैं एक वीडियो लेकर के आऊंगा, उस वीडियो में मैं मध्यकालीन भारत में जितने भी हमारे शासक हुए थे उनके द्वारा जो महत्वपूर्ण स्थलाकृतियां बनवाई गई थी उन सारे स्थलाकृतियों को हम लोग एक वीडियो में ही देख लेंगे, जिससे आपको बार-बार अलग-अलग शासकों की स्थलाकृतियां पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ से हमारा थ्योरी सेक्शन कंप्लीट होता है। अब हम लोग चलते हैं और जो हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन प्रश्नों को डिस्कस करते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पर है कि ईरान और ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? तो मैंने अभी आपको बताया कि झगड़े की जड़ थी यहाँ पर कांधार। कांधार पर ये लोग कब्जा करना चाहते थे। कांधार के निकल जाने से मुगल साम्राज्य को एक बड़ा धक्का पहुंचा। किस दृष्टिकोण से? प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से, मध्यवर्ती राज्य क्षेत्र के दृष्टिकोण से, संचार व्यवस्था के दृष्टिकोण से या सामरिक महत्व के केंद्र के दृष्टिकोण से। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही होगा, क्योंकि ये उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत पर था और यह सामरिक महत्व बहुत ही ज़्यादा था, क्योंकि अगर कांधार पे कब्जा खो दिया तो फिर जो शत्रु हैं वो आसानी से इंटर कर सकते थे भारत में।
अगला सवाल है कि बनारस एवं इलाहाबाद के तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति के लिए किस मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया था? तो इसका नेतृत्व किया था कविंद्राचार्य ने। ध्यान रखिएगा कि जो शाहजहां था, शाहजहां के बारे में अक्सर यह माना जाता था, कुछ लोग इसको अच्छा भी मानते हैं, कुछ लोग इसको बुरा भी मानते हैं। जैसे इसने क्या किया था कि इसने जो हिंदू थे उनके यहाँ पर मुसलमान को दास रखने पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया था। गौ हत्या जिस पर अकबर ने प्रतिबंध लगाया था, जहांगीर ने भी प्रतिबंध लगाया था, उसको भी इसने शुरू करवा दिया था। उसके बाद में 1633 में इसने बहुत सारे जो नए हिंदू के मंदिर बने थे उन मंदिरों को भी तोड़वा दिया था। और इसके अलावा इसने यह भी कहा था कि अगर कोई मुस्लिम लड़की किसी हिंदू लड़के से शादी करना चाहती है तो उस हिंदू लड़के को पहले इस्लाम धर्म को स्वीकार करना पड़ेगा। तो इस तरह से बहुत सारी चीजें हिंदुओं के अपोज में इसके द्वारा की गई थी। निम्न में से कौन शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था? तो ध्यान रखिएगा कि शाहजहां के शासनकाल का जो राजकवि था उसका नाम था कलीम। क्या नाम था उसका? कलीम। अगला प्रश्न है कि मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो मुमताज महल जो कि आसफ खां यानी कि शाहजहां के मामा की बेटी थी आप कह सकते हैं, और अर्जुमंद बानो बेगम मुमताज महल का असली नाम था। क्या नाम था? अर्जुमंद बानो बेगम। अगला सवाल है कि हिंदू और ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है कहां पर? ताजमहल में। इसी प्रकार से हमने देखा था हिंदू और फारसी वास्तुकला का समन्वय देखा था हुमायूं के मकबरे में। हुमायूं के मकबरे में आपको हिंदू और फारसी वास्तुकला का समन्वय देखने को मिलता है। अगला सवाल है कि निम्न में से किस मुगल बादशाह ने दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था? तो निर्माण करवाया था किसने? शाहजहां ने। अगला सवाल है कि दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? तो यह किया था शाहजहां ने। अगला सवाल है कि निम्न में से किसने साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली हस्तांतरित की? तो यह हस्तांतरित किया था किसने? शाहजहां ने। ध्यान रखिएगा कि बाबर के समय से ही जो राजधानी थी वह दिल्ली की बजाय आगरा शिफ्ट हो गई थी और तब से यह आगरा ही राजधानी के रूप में चल रही थी। बाद में इसे शाहजहां के द्वारा शिफ्ट कर दिया गया आगरा से दिल्ली। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था शाहजहां ने। अगला सवाल है कि लाल किले के निर्माण का श्रेय का अधिकारी कौन है? तो जाहिर सी बात है शाहजहां है। उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ था? तो इसको फारसी में अनुवाद किया था दारा शिकोह ने, और किसके शासनकाल में? शाहजहां के शासनकाल में। शाहजहां का पुत्र, सबसे बड़ा पुत्र था दारा शिकोह।
अगला सवाल है कि इनमें से किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी थी? तो मैंने अभी आपको बताया कि दारा शिकोह को इसने यह पदवी दी थी। दारा शिकोह ने किस शीर्षक के अंतर्गत उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था? तो ध्यान रखिएगा, द ग्रेट सीक्रेट या सिर ए अकबर नाम से इसने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था। अगला सवाल है कि सिर ए अकबर के लेखक कौन थे? तो सिर ए अकबर के लेखक थे दारा शिकोह। हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? तो प्रथम मुस्लिम था दारा शिकोह। अगला सवाल है कि सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने उपहार में दिया था? तो इसे दिया था मीर मुराद ने। किसने दिया था? सॉरी, मीर जुमला ने। अगला सवाल है कि किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ की गई दरबारी रिवाज सिजदा को समाप्त कर दिया था? तो अगर आपने गुलाम वंश का वह वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने आपको बताया था कि बलबन के द्वारा दो नियम शुरू किए गए थे, एक सिजदा और दूसरा था पैबोस। इसमें क्या करना होता था कि आपको जाकर के सलामी देनी होती थी, बादशाह के पांव को चूमना होता था। तो इस प्रकार की जो प्रथाएं थी इसको शाहजहां ने समाप्त कर दिया था। अगला और आखिरी सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासनकाल में अधिकांश समय तक दक्कन यानी कि दक्षिण भारत में गवर्नर रहा? तो यह था औरंगजेब। यह कौन था? औरंगजेब। किस प्रकार से यह गवर्नर था और किस प्रकार से उत्तराधिकार का जो युद्ध हुआ था उसमें किन किन पुत्रों के बीच में किस तरीके से युद्ध हुआ था और किस तरह से अपनी कूटनीतिक चाल के द्वारा औरंगजेब ने अपने सभी भाइयों की हत्या करके फाइनली जा करके दिल्ली सल्तनत का अगला सुल्तान बना था। तो इसके बारे में अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो को आप लोगों ने अपना समय दिया उसके लिए आप सभी को प्रेम पूर्वक दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for listening. जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया।